नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Aviral Times. इसमें कोई दो राय नहीं है कि योगी_आदित्यनाथ की लोकप्रियता हर वर्ग में है। देश में पीएम नरेंद्र मोदी के बाद दूसरे नंबर पर लोकप्रिय योगी_आदित्यनाथ ही हैं। पूरे देश में चुनाव प्रचार और रैलियां करने के मामले में भी वे पीएम मोदी के बाद दूसरे नंबर पर हैं। पर 2024 के लोकसभा चुनाव के बाद utterpradesh में जिस तरीके की राजनीति उभर रही है, इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि भारतीय जनता पार्टी यूपी में सीएम बदलने के बारे में सोच सकती है। दरअसल संविधान बचाओ का मुद्दा विपक्ष के हाथ एक ऐसा अलादीन के चिराग के रूप में लगा है जिस पर बीजेपी चाह कर भी कंट्रोल नहीं कर पा रही है। केशव प्रसाद मौर्य संगठन को यही बात समझाने में लगे हैं कि utterpradesh में बीजेपी संविधान बचाओ नारे से बचाओ केवल किसी पिछड़ी जाति के शख्स को मुख्यमंत्री बनाकर ही कर सकती है। लोकसभा चुनाव में बीजेपी के पक्ष में जो वोटिंग हुई, उससे तो यही लगता है कि अगर आज चुनाव हो जाए तो बीजेपी सत्ता से बाहर हो जाएगी। बीजेपी की मुश्किल यह है कि योगी_आदित्यनाथ को भी नाराज करके पार्टी यूपी में सरकार बनाने पर असफल साबित हुई होगी। डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य लंबे समय से भाजपा के वफादार रहे हैं, जो एक गैर राजनीतिक विनम्र पृष्ठभूमि से आते हैं, जिन्होंने वीएचपी सहित आरएसएस में अपनी जगह बनाई। पीएम मोदी की तरह केशव का भी बचपन गरीबी में बीता है। उनका दावा है कि उन्होंने बचपन में चाय और अखबार बेचा है। उन्होंने राम मंदिर आंदोलन में भाग लिया, जिसने यूपी में बीजेपी की किस्मत बदल दी। वह यूपी से एक बार के विधायक और एक बार के सांसद हैं। उन्होंने राज्य इकाई में विभिन्न संगठनात्मक पदों पर काम किया है और जब यूपी में बीजेपी का नेतृत्व किया था, तब बीजेपी 2017 में सत्ता में आई। इसलिए कई लोग उन्हें उस समय सीएम पद के स्वाभाविक दावेदार के रूप में देखते थे। इसके ठीक विपरीत utterpradesh के सीएम आदित्यनाथ गोरखनाथ मठ के प्रमुख और पांच बार के गोरखपुर सांसद हैं। योगी मूल रूप से उत्तराखंड के ठाकुर हैं। इसके साथ ही प्रदेश के हर वर्ग में लोकप्रिय हैं। योगी बीजेपी के कभी मेंबर नहीं थे। वह अपना खुद का दक्षिणपंथी संगठन हिंदू युवा वाहिनी चलाते रहे हैं, जिसका संबंध आरएसएस से नहीं रहा है। पर कहा जाता है कि आरएसएस के दबाव में उन्हें यूपी का सीएम बनाया गया और आज भी आरएसएस उनके पीछे दीवार की तरह खड़ा है। धन्यवाद।